एक तरक करने वाला विद्वान गुरू के पास गया, उन्होंने कहा कि मुझे प्रमात्मा क्या आउशकता है। गुरू ने नजर दोड़ा करके देखा कि बोल तो रहा है, एक इन अंदर में कुछ नहीं है। उन्होंने कहा नहीं, आप चले जाओ यहां से, आपको गुरू की जरूरत नहीं है, आप चले जाओ यहां से, और यहां नहीं रुक पाओगे, यहां रुकना आसान नहीं होता, उसने कहा नहीं नहीं गुरू जी, मैं जरूरू यहां तो रुकने के लिए आया हूँ, उन्हों उने कहा नहीं चले जाओ यहां से उसने कहा मैं सोच के बताता हूँ गुरू बनाने के लिए गए और उसने कहा गुरू को की सोच के बताता हूँ गुरू भी देख रहे थे कि यह सोचेगा तब मुझे बताएगा जब इसको खुद ही जानकारी नहीं पता ही नहीं जाना है य उन्होंने कहा जी मैं सोच करके आ गया उन्होंने कहा क्या सोचा कि मैं फैसला करके आया हूं कि मैं नहीं जाओंगा उसने कहा रे तुम फैसला करने वाले कौन हो और ये मुझे फैसला सुनाने वाले तुम कौन हो फैसला करने वाला तो मेरा यह तो प्रमात्मा का अधिकार है या गुरु का अधिकार है तुम कैसे ग्यान प्राक्त कर सकते हैं उन्होंने कहा कि नहीं ये तो मेरा फैसला है संतों उन्होंने कहा संतों को फैसले नहीं सुनाए जाते संत के ओल एक की सुनते हैं उसी का फैसला सुनते हैं दूसरा किसी का नहीं उन्होंने कहा मैं तो नहीं जाओंगा उन्होंने कहा ठीक है रुक जाओ कुछ दिन हुए उन्होंने कहा कि जाओ बोजन लेकर के आओ वो बैठा बैठा सोच रहा क्या मैं यहां गुरू के लिए बोजन बनाने के लिए आया हूँ क्या मेरा यही काम है गुरू देख रहा उसकी और उन्होंने कहा कि बेटा, खड़ा हो और भोजन बना ले अच्छा रहेगा उन्होंने कहा क्या गुरू जी, मैं भोजन के लिए आया हूं उसने कहा ठीक है मेरे लिए भोजन लेया और आज से इसका भोजन बंद कर दो, उचट पटाने लगा, एक दिन ही भोजन बंद हुआ था, हाथ पैर मारने लगा, अरे ऐसे कैसे हो सकता है, संत लोग इतने निर्दई कैसे हो सकते हैं, संत तो दया के भरे हुए होते हैं, संतों को कैसे है ये सोभा देता है, ये तो संत ह जहारों कमियां दिखने लगी अपने गुरु के अंदर उन्होंने कहा कि बेटा कहीं भी चले जाओ चाहे आप संसार के अंदर रहो चाहे आप बाहर चले जाओ देखा होगा तुमने कि जो संत हैं वो भी कंदराएं बना करके रहते हैं पाड़ों को काट करके रहते हैं उन्ह आप देखते होगे भटकते हुए तीर्थों के उपर मैंने देखा है मांग मांग करके खाते रहते हैं घर से भाग गए आवसकता है पूरी नहीं हुई काम वही है जो घर होना था इसलिए हमारे संतों ने कहा है घर रहते हुए भी साधना की जा सकती है और अच्छी तरह से की जा सकती है उन्होंने कहा कि नहीं मुझे भोजन किया उसकता है उन्होंने रात को भोजन दिला दिया और कहा अब तुम चले जाओ जब यह गए हो तब आना यहां यहां साधना करने वालों किया उसकता है यहां आदेश देने वालों किया उसकता नहीं यहां तरक करने वालों कि आउसकता नहीं, यहां ध्यान करने वालों कि आउसकता है, यहां ध्यान देने वालों कि आउसकता नहीं, यहां भगती करने वालों कि आउसकता है, इस अंसार के अंदर परमात्मा ने सब कुछ दे दिया, लेकिन जब तक कोई रास्ता दिखाने वाला ना हो, जब तक उसका सब कुछ सेयोग मिलाने वाला ना हो तब तक कल्याड नहीं हो सकता आप जिस परकार से समझो आप लोगों के बीच में सारी बस्तुएं डाल दी जाएं आटा भी डाल दिया जाए पानी भी डाल दिया जाए सामान भी डाल दिया जाए अगनी भी जला दी जाए और जो बनाने के सारा समान है वो रख दिया जाए अगर किशी को बनाना ना आए नमक की जगे अटा डाल दे अटे की जगे नमक डाल दे अगर सारा बलेस ना बना पाए एक एक चीज की सही मात्तरा ना डाल पाए तो क्या भुजन तयार हो सकेगा, नहीं हो सकेगा, उसी परकार से यह आप लोगों का जीवन है, यह भाग राप परमात्मा की ओर, उसने सब कुछ दे करके भेजा है, सब को बराबर दे करके भेजा है, उन्होंने कोई फरक नहीं किया किसी के साथ भी, उन्होंने सब को उसको इकठा करना हम किस परकार से उसका सुदुपियों कर सकते हैं जो जितना सुदुपियों करता है वो उतना ही उपर उठ जाता है तो उसी परकार से आप इस जीवन का जितना सुदुपियों करते हैं उतना ही आप इसका लाव उठाते चले जाते हैं जितना भी आप इसको एक एक चीज को जीना सीखते हैं उतना हिश्का परभाव आपके उपर पड़ता चला जाता है जितना आप इसके नजदीक जाते हैं किसके श्रीर के नहीं आत्मा के जितना आप आत्मा के नजदीक जाते हैं ये उतनी ही सपीट के साथ बढ़ने लगती है बहुत सपीट है इस आत्मा की कोई नहीं रोक सकता चाहे तब भी नहीं रोक सकता सब आपनी परकरती की ओर भागते रहते हैं आप जल देखो कितनी उपर से गिरता है जब जल उपर से गिरता है तो पाक और पवितर होता है बहुत साफ होता है आप उसको इकठा करके देखो किसी पातर में डाल कर करके देखो उसके उपर रिसर्च करके देखो बहुत साफ जल होता है वो लेकिन जब वो जल आता है या गंदगी में गिरता है किचड बन जाता है किचड बन करके वो बुरा हाल हो जाता है उसका उसे दुरकंद आने लगती है जल को भी महसूस होने लगे कि दुरकंद आ रह पढती हैँ सूर्ये की की FF पढती है वायू के जोके के साथ वो उठने लगता है भूँ premi के छुब पढता तही निकल जाता है निकल जाता है फिर पाक पोई तर हो जाता है उसी प्रकार से आतमा सो ये प्रमात्मा के नजदीक श्यायती बहुत पुईतर थी ये लेकिन जितनी दूरी बढ़ती चली गई हम इन करमों के अंदर फ़स्ते चले गए और जो ये करम का कीच है ये आत्मा के उपर भारी पड़ने लगा आत्मा दीरे दीरे दबने लगी आत्मा को ने कोई मार सकता ह है ने जला सकता है ने पवितर कर सकता है ने एपवितर कर सकता है लेकिन जो ये परदा पड़ा हुआ है भरम का जो इसके ऊपर ये परत दर परत चड़ती चली गई और जो ये मलीन होता चला गया जो ये दबता चला गया मुका ही नहीं मिला उठने का जब आप इसको उठा एक परत को उखाड करके फेक दोगे तो केवल आत्मा की पवितरता ही नजर आएगी और आत्मा आपको सपष्ट दिखाई देने लगेगी और जब आपको सपष्ट दिखाई देने लगेगी तो जो ये जो संद महात्मा आपको नूरी सरीर कहते हुए सुने है आपको इसे पा कारण शरीर में चले गए, कारण से परे महाकारण ग्यान देही विज्ञान देही तक भी चले गए, तब भी आप पूर्ण मुक्त नहीं हैं, कितना भी कोशिश कर ले ये पूर्ण मुक्ती नहीं हैं, फिर आपको वापिस आना पड़ेगा, जब तक इन सब शरीरों के चक्रो को तोड़ करके उपर नहीं उटोगे, तो आपको इसी तरह से आना जाना इस संसार के अंदर लगा रहेगा, तीनों देवता भी बंदे हुए हैं, किसी का काम पालन करने का है, पोशन करने का है, किसी का काम रक्ष्या करने का है, किसी का काम संघार करने का है, किसी का काम पै प्रमाहत्मा की नजरों का खेल है जब तक उसकी करपा दरिष्टी नहीं होती जिवस ब्रमाण्ड से मुक्ट नहीं हो सकता इसी परकार से संसार में छटपटाते रहोगे चाहे आप ब्रमा विश्व महेश तक बन जाना जब तक आप उस पूरन पुरुष तक नहीं पहुंचते मुक्ती संभव नहीं है चाहे इस सारे ब्रमांड का राज, ताज, धन, संपदा, वैभव सब कुछ प्राप्त हो जाए लेकिन जब तक उसकी करपा प्राप्त नहीं होगी, आपने कुछ भी प्राप्त नहीं किया जिसके उपर उसकी करपा हो गई, उसे कुछ पाना और खोना सेश नहीं रहता लेकिन जब आप इन अवस्ताओं से गुजर करके जाओ, आपको एक एक चीज का एहसास होगा कि हमने क्या खो दिया, क्या पाया है, क्या संग्रे किया है, क्या लुटाया है कैसे इन स्वासों की अनमोल दोलत को हमने संसार के लिए खो दिया कैसे हमने इन युवा वस्ता को ऐसे ही बरबाद कर दिया कैसे हमने इन छोटी छोटी चीजों के भोग विलास के अंदर अपने अनंत अनंत दोलत को लुटा दिया कैसे हम किस परकार से जाग पाए कैसे हमने इस सनसार के एक-एक स्वास को गिंते-गिंते छोड दिया और यहीं छोड करके वापिस लोट गए अरे हम तब भी नहीं जागते जब हम सनसार के अंदर खड़े रहते हैं जब आप तहसील में जाओगे जब आप जा करके देखोगे तहसीलदार के पास कागच उठा करके देखना जो आपके नाम रजिस्ट्रियां है इससे पहले किसकी रजिस्ट्रियां थी उससे पहले किसकी थी उससे पहले किसकी थी सारा रिकार्ड आपके सामने आ जाएगा कहा से शुरू हुआ का तक यहीं नहीं रुकेगा कि आपके उपर रुक जाएगा या आगे भी बनता चला जाएगा पीडी धर पीडी चलता चला जाएगा बस नाम बदते रहेंगे समान वहीं का वहीं रहना है जब रहना वहीं का वहीं है तो हम क्यों से कुछ सिर्के उपर उठ प्रजूड रहे हैं, आप सोचो विचार करो हम नमस्ते और प्रणाम उशी को करते हैं जो हमारे से अच्छा काम करने करके जाएगा संसार की और ले करके जाएगा ये आपको उपर नहीं उठाएगा नीचे गिराएगा जितना आप नीचे गिरते जाओगे आपके इस्तिती खराब होती जाएगी जीवन खराब होता जाएगा शरीर साथ छोड़ना सुरू कर देगा आपके केस सफेद होने लग कानों से सुनना बंद हो जाएगा शरीर जवाब दे जाएगा तब आपके पास क्या उप्शन होगा ने भगती का ने संसार का जाना तो पड़ेगा उसका गुलाव आएगा आप निकल जाओगे वहां दर्मराज के दर्बार में जब गर्दन नीची होगी तब आपको पता च रूपी बंदगी की है ना सबत के उपर चले हो ना सेवा की है आप सोच भी नहीं सकते आपके तो दिमाग में भी यह चीजे नहीं है तो कैसे कल्याण होगा